गुड इवनिंग साथियों, gyan ghar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आप स्वतंत्रता दिवस मनाएं, बहुत अच्छे से मनाए होंगे और आप जलेबी का आनंद भी लिए होंगे। पता है जलेबी को ही राष्ट्रीय मिठाई क्यों कहा गया है ना? दिलचस्प बातें। जलेबी को राष्ट्रीय मिठाई इसलिए कहा गया कि जलेबी, देखिए, आज़ादी की खुशी हर किसी को होती है, चाहे वो अमीर हो कि गरीब हो, आज़ादी सबको मिली और आज़ादी में सब इक्वल के भागीदारी हैं। स्वतंत्र देश में स्वतंत्र नागरिक सभी को इक्वल प्रायोरिटी है। जलेबी को राष्ट्रीय मिठाई इसलिए कहा गया कि अमीर भी इसका लुत्फ ले सके, वहीं हमारे गरीब भी इसका लुत्फ ले सके। मतलब ऐसा ना हो जाए कि ये इतना महंगा मिठाई हो कि गरीब इसको आनंद ना ले सके, इसे खरीद कर ना खा सके। तो गरीब और अमीर सभी जो है, 15 अगस्त हो कि 26 जनवरी हो, गणतंत्र दिवस हो कि स्वतंत्रता दिवस हो, हर मौके पे अपने मीठे मीठे अंदाज में मीठा का लुत्फ लेते हैं और जलेबी खा करके आज़ादी का और गणतंत्र का स्वागत करते हैं, मनाते हैं। तो आइए साथियों, आज आपका चल रहा है S S C C G L का प्रैक्टिस सेट और यहीं पे बिहार इंटर स्तरीय जो एसएससी होने वाली है उनका भी डेट बहुत करीब है कि आ ही जाएगा। नोटिफिकेशन आ गया है, एग्ज़ाम होने वाली है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो उन साथियों के लिए खुशखबरी, देखिए ऐसा नहीं होता कि क्वेश्चन बहुत आसमान पर से टपकेगा, क्वेश्चन का दायरा बस इसी के इर्द गिर्द होता है, यहाँ से कर लेंगे आपको आसानी से स्कोर हो जाएगा। तो आइए सीजीएल के सेट प्रैक्टिस करने से पहले हम लोग कुछ बातें कर लें जिससे हमारे अंदर एक जोश, एक उमंग, एक जज्बा, एक जुनून पैदा हो जाए। हवाओं ने मुझे हताश करने की बहुत कोशिश किया, हवाओं ने मुझे हताश करने की बहुत कोशिश किया, मैं वह परिंदा बना जिसने ऊंची उड़ान भरना सही समझा। तो जी हाँ साथियों, आपको आपके आसपास के लोग बहुत नेगेटिव वाले भी मिलते होंगे और पॉजिटिव कम मिलते होंगे, नेगेटिव ज़्यादा मिलते होंगे। आपके मन में नेगेटिव भरने का प्रयास बहुत ज़्यादा करते होंगे। तो इन उन सभी नेगेटिवों से उठ करके अलग सोच रखना है और बस यही बात याद रखना है कि आपकी बहुत कोशिशों के बावजूद भी मेरा जो मिशन है, मेरा जो मकसद है, मैं उसे ही हासिल करूंगा। आपके बहकावे का मैं शिकार नहीं बनने वाला। आइए सीजीएल प्रैक्टिस सेट पे हम लोग आते हैं, जो आज का क्वेश्चन है आपके लिए।
चलिए, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, यदि एल्युमिनियम की वैधता तीन है और ऑक्सीजन की दो है तो एल्युमिनियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या होगा? वैधता बोल रहा है आपको कि वैलेंसी, यानी आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा है, बाह्य इलेक्ट्रॉन की, तो एल्युमिनियम की है आपका तीन और ऑक्सीजन का बता दिया है दो। कह रहा है क्या इसका सूत्र क्या होगा? तो इसकी वैधता से इसको गुना करिए और इसकी वैधता से इसको गुना करिए और एक फार्मूला बन जाएगा। यहाँ पे गुना करिएगा दोनों को, तो आपका क्या हो जाएगा, लिखेंगे हम लोग कोना में डायगोनली में बन जाएगा एल टू ओ थ्री। तो आपका ये फार्मूला पूछ रहा था और आपका सही आंसर एल टू ओ थ्री। तीन दिलचस्प बातें एल टू ओ थ्री से संबंधित माइंड में रखिएगा कि एल टू ओ थ्री का दूसरा नाम जो है बोरेक्स भी कहा जाता है, यानी बोरेक्स के नाम से जाना जाता है। बोरेक्स क्या है? बोरेक्स जो है अयस्क है, और है एल्युमिनियम का। तो आप कह सकते हैं ये बोरेक्स जो है अयस्क है, और है किसका? एल्युमिनियम का। वही बात करें कि ये होता कैसा है, तो एल टू ओ थ्री जो होता है ये व्हाइट एमॉर्फस होता है, निरंकार होता है, इसका कोई शेप नहीं होता है, उसी को हम लोग एमॉर्फस कहते हैं। तो ये कैसा कलर का होता है? श्वेत, उजला, एमॉर्फस जो है इसका कोई आकार नहीं होता है। ठीक है, चलिए वही बात करें कि एल टू ओ थ्री व्यवहार में भी किसी चीज़ों में देखने को मिलता है, तो जी हाँ साथियों, आपने अगर इस्तेमाल किया होगा नेल पॉलिश, तो नेल पॉलिश में इसका इस्तेमाल होता है। वहीं अगर आपने इस्तेमाल किया होगा या तोहफा में दिया होगा क्या, लिपस्टिक, बहुत हंसी आ गई, तो यानी लिपस्टिक जो है उसमें भी एल टू ओ थ्री देखने को मिलता है। तो ये आप एग्जाम में जनरल में क्या होता है ना कि उदाहरण से ही पूछ देता है कि इसका प्रयोग किस में देखने को मिलता है और कहाँ नजर आती है। तो ये साथियों इसको ले लीजिए आप स्क्रीनशॉट और इसे बनेगा आपका साइंस में की आधारभूत समझ, जिससे आपके स्कोर में मदद मिलेगी करने में। चलिए आइए अगला प्रश्न आते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस अस्थायी ऊतक में कोशिकाएं मृत होती है? मतलब डेड सेल पाया जाता है, तो याद रखिए ये आपका जो है स्क्लेरेन्काइमा, क्या है? स्क्लेरेन्काइमा आपका सटीक आंसर है। ठीक है, स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, एरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, ये सभी के सभी जटिल ऊतक में से आने वाले जाइलम और फ्लोएम के कोशिकाएं हैं। आप याद रखिए जो जाइलम जल को परिवहन करती है वो जाइलम आपका चार कोशिका का बना होता है, चार कोशिका का, जिसमें से तीन होता है मृत और एक होता है जीवित, जिसको हम लोग पैरेन्काइमा कहेंगे। इसमें जो है जाइलम में जो होगा उसको हम जाइलम पैरेन्काइमा जो जीवित कोशिका होती है। वही बात कर ले हम लोग फ्लोएम की, तो फ्लोएम भी चार कोशिकाएं के बने होते हैं और चार कोशिका, इसमें तीन जो होता है वो जीवित होता है और एक मृत होता है। एक मृत का नाम जो होता है फ्लोएम फाइबर होता है, जो मृत होता है, बाकी तीन कोशिकाएं जीवित होता है। तो बस आपसे मृत पूछा जा सकता है, आपसे जीवित पूछा जाता है, जीवित में पूछा जाएगा जाइलम में और मृत पूछा जाएगा फ्लोएम में। चूंकि कम मात्रा में जो होता है प्रश्न वहीं से ज़्यादा पूछने की संभावनाएं होती है। एक बात याद रखिए कि स्क्लेरेन्काइमा करता क्या है, तो ये जो होता है आपसे अगर पूछ दिया जाए क्या स्क्लेरेन्काइमा सभी पौधों में पाया जाएगा, तो जवाब आना चाहिए नहीं, ये पाया जाएगा उच्च श्रेणी के प्लांट्स में, उच्च श्रेणी वाले पौधों में ये पाई जाएगी, राइट। तो ये बातें याद रखिएगा। आपसे पूछा जाएगा कि आखिर ये करता क्या है, तो ये मदद करता है, क्या करता है, इसको हम लोग सहायक उत्तक के रूप में भी नाम जानते हैं। सहायक उत्तक किस नाम से, हेल्पिंग टिश्यू के नाम से भी जाना जाता है। ये मदद करती है, किस चीज में मदद करती है, तो ये याद रखिए ये मैकेनिकल सपोर्ट और जटिलता प्रोवाइड करती है, यानी यांत्रिक सपोर्ट के लिए, यांत्रिक सपोर्ट को हम लोग क्या कहेंगे बोलिए, मैकेनिकल सपोर्ट और टर्जिडिटी, हार्डनेस भी प्रोवाइड करती है, कठोरता कह लीजिए, टर्जिडिटी, ये भी बात आप जो है मायने में रखिए। और शक्ति भी प्रोवाइड करती है ताकि ये आंधी तूफान से लच न जाए, टूट नहीं जाए। कुछ ऐसे भी होते हैं जो लचीला पर प्रोवाइड करता है। यहीं पे बात कर ले हम लोग, अगर आपसे पूछ दिए, क्या पूछ दिया जाए बोलिए कि पौधे में लचीलापन जो है कौन प्रोवाइड करता है, तो याद रखिए कौन लचीलापन जो प्रोवाइड करने वाला है आपका कोलेनकाइमा है। कौन है? कोलेनकाइमा के बारे में याद रखिए, ये आपका लचीलापन जिसे आंधी आती है और आंधी आने के बाद पेड़ जो झुकता है और टूटता नहीं है, तो उसके पीछे इसका कारण है कोलेनकाइमा। ये लचीलापन प्रोवाइड करता है। क्या करता है? लचीलापन प्रोवाइड करता है। तो ये बात याद रख लीजिएगा आप, ठीक है ना। चलिए वही बात करें कि आखिर पैरेन्काइमा किसमें पाया जाता है, तो पैरेन्काइमा जो होता है पौधे के फल फूलों में पाया जाता है। पौधे के फल हो गया, फूलों हो गया, उसमें पैरेन्काइमा देखने को मिलता है, ठीक है। पत्तियों में भी, खास करके देखिए पत्तियों में भी। चलिए एरेनकाइमा ये आपका नोड से संबंधित है, जो पत्ती के जो शाखाएं होती है ब्रांच से, वहां पे एरेनकाइमा पाया जाता है। इसको ले लीजिए आप, स्क्रीनशॉट काम आएगा, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न हमारा है, तार की लंबाई दोगुनी करने पर एमीटर की रीडिंग किस प्रकार प्रभावित होगी? एमीटर आप जानते हैं, एमीटर एक यंत्र है जो किसको मापती है? बिल्कुल आपने सही कहा, ये करंट को, विद्युत धारा को मापने का एक यंत्र है। विद्युत धारा को मापने को यंत्र यह है, इसी को हम लोग कहते हैं एमीटर। और आप जानते हैं कि एमीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। किस क्रम में? श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। ठीक, तो आपसे पूछ दिया क्या कि उसमें रीडिंग किस प्रकार की प्रभावित होगी, मतलब धारा के बारे में कुछ। एमीटर किसको मापती है? एमीटर मापती है करंट को, धारा को। और धारा का ऐसा मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। धारा का ऐसा मात्रक एम्पियर होता है। कभी-कभी पूछ देता है कि आखिर करंट जो है कैसी क्वांटिटी है, तो याद रखिए ये जो क्वांटिटी है ना, ये आपको ना ही अदिश कह सकते हैं और ना ही सदिश कह सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है एक अलग प्रकार के क्वांटिटी है, मतलब ना ही सदिश है और ना ही अदिश है। सदिश कहेंगे उसको जिसमें कुछ परिणाम के साथ साथ उसमें दिशा का भी ज्ञात हो, उसको हम लोग सदिश कहेंगे, यानी वेक्टर क्वांटिटी। वही बात कर ले हम लोग अदिश की, तो अदिश वैसे क्वांटिटी होगी जिसमें कुछ मान तो जरूर होंगे लेकिन उसमें दिशा का पता या दिशा का कुछ ज्ञान नहीं आए, उसे हम लोग अदिश कहेंगे। ठीक है, और तीसरा जो क्वांटिटी उभर करके आया जिसको आप टेंसर कहते हो, वही टेंसर जो है मतलब ये वेक्टर भी है और स्केलर भी है, मतलब इसमें मैग्नीट्यूड भी आ रही है और डायरेक्शन भी आ रहा है। और क्या वजह है कि ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं कहला रहा? क्योंकि एक ही वजह है कि इसने वेक्टर लॉ को फॉलो नहीं किया है। क्योंकि इक्वल अमाउंट में अगर हम लोग वेक्टर क्वांटिटी करेंगे तो इक्वल अमाउंट में करंट का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, बट ऐसा होता नहीं है। यही कारण है कि विद्युत धारा को टेंसर क्वांटिटी कहा गया। जी हाँ साथियों, ठीक है, तो ये बात आप रख सकते हैं। दूसरी बात आप इससे संबंधित रखेंगे, क्या रखेंगे? अब आते हैं हम लोग प्रतिरोध की मटेरियल पे, यानी हमारे पास जो प्रतिरोध की फॉर्मूला होती है क्या होती है? आर बराबर रो एल बाई ए, क्योंकि आपका प्रश्न में दिया है लंबाई दोगुनी हो जाती है तो रीडिंग यानी एमीटर की रीडिंग में क्या प्रभाव आएगा? इन केस यानी इनडायरेक्ट रूप में पूछ दिया है विद्युत धारा के बारे में, तो आप जान रहे हैं। और ओम्स लॉ से आप जानते हैं प्रतिरोध बराबर हमारा क्या होता है, बोलिए we equal to क्या होता है? I R. तो I R रोकिएगा तो क्या हो जाएगा? V by I, V by I, इसको हम लोग रिप्लेस करते हैं। इसका मतलब हमारे पहले श्रेणी के लिए we by आई जो हमारा हो जाएगा रो एल बाई ए, इसको मानिए इक्वेशन वन। दूसरा मैं आपको दे दिया है, इसको I one मान लीजिए, इसको आई टू मान लीजिए। रो आपका है तो कांस्टेंट है वही रहेगा, लेंथ को डबल कर दिया है, लेंथ को क्या कर दिया, डबल कर दिया है, तो ये हो जाएगा टू एल और बाई डबल हमारा क्या है, ए है, तो ये हमारा अगर रेशियो करेंगे तो कर दीजिए वन बाई टू, निकालना हमारा I one by I two हो जाएगा। तो आप जब करिएगा I one sorry one equation one को टू से डिवाइड कर दें, equation one divided by two. चलिए तो वन हमारा क्या है, we by I one है, इक्वल टू रो एल बाई ए। इसको डिवाइड करेंगे आप किससे, we by I to, तो ये हमारा हो जाएगा रो एल बाई ए। तो मुझे लगता है कि I one है, ये आई टू है, ये भी से ये भी कटेगा, ये रो से ये रो कट जाएगा, ये यहाँ तो टू एल है, ये रो टू से सॉरी ये रो से ये रो कट गया, ये एल से ये एल कट गया, यहाँ बचा है टू, ये ए से ये कट कट गया, इसका मतलब हमारा क्या हो गया, I two by I one हो गया, इक्वल टू कितना बोलिए, वन बाई टू। तो इसका मतलब ये हुआ जो हमारा I one होगा टू आई टू हो जाएगा, इसका मतलब सॉरी आई टू जो होगा I one by two हो जाएगा। इसका मतलब जब हम लेंथ डबल कर देंगे तो एमीटर पे जो हमारा प्रभाव होने वाला है वो आधी रह जाएगी। इसका मतलब ये हमारा हो गया आई टू जो निकल के आया हमारा I two I one by two आधी हो जाएगी। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, आधी रह जाती है। तो B number is the correct answer, तो इसको आप सही आंसर मान लेंगे। चलिए मान क्या लेना, सही है ये है तो। आइए किसी स्थिति को, एक मिनट, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। हाँ चलिए, स्थिति या आकार में परिवर्तन के कारण किसी वस्तु में मौजूद ऊर्जा को क्या कहते हैं, तो गतिज ऊर्जा कहते हैं। क्या कहते हैं, गतिज ऊर्जा कहते हैं। और यहीं पे कभी-कभी एक क्वेश्चन बन जाता है, यानी किसी भी निकाय की उसकी स्थिति में उसकी आकार में जब परिवर्तन होता है तो उस स्थितिज ऊर्जा का कोई दूसरा नाम भी है क्या? हाँ जी हाँ साथियों, दूसरा नाम भी है। और दूसरा नाम क्या है? दूसरा नाम आप चाहे तो लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे बोलिए, प्रास्थ पर्यास्त पर्यास्त गतिज ऊर्जा। ये आप यानी किसी भी स्थिति ऊर्जा की किसी आकृति में आकार में जब परिवर्तन होता है उसी को हम लोग पर्यास्त गतिज ऊर्जा कहते हैं। तो ये आप आंसर लिख लेंगे। चलिए आइए अगला प्रश्न आते हैं। National association of software and servicing companies services companies NASSCOM की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? तो नैस्कॉम की पहली महिला अध्यक्ष देवजानी घोष है। कौन है? देवजानी घोष है। इसका अगर आपसे क्रम संख्या पूछ दे तो क्रम संख्या पांचवी, क्या है? पांचवी है, ये याद रखिएगा, ठीक है। देवजानी घोष के बारे में। अब देवजानी नैस्कॉम के बारे में पूछा जाए, अगर आपसे क्या पूछा जाए कि नैस्कॉम की स्थापना कब होती है और इसकी मुख्यालय कहाँ है, तो नैस्कॉम की जो स्थापना होती है, नैस्कॉम की जो स्थापना होती है, ठीक है, नैस्कॉम की स्थापना कब होती है? नैस्कॉम की स्थापना जो है उन्नीस सौ अट्ठासी। इसकी हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय जो है दिल्ली में है। कहाँ है? दिल्ली में है। तो ये बात आप थोड़ा माइंड में रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, बताइए। तो वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है नैस्कॉम का, नैस्कॉम का वर्तमान में जो अध्यक्ष है, नैस्कॉम का वर्तमान अध्यक्ष, वर्तमान अध्यक्ष, तो आप लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे? केशव आर गुरुमेश, गुरुमेश। चलिए ठीक है, आइए। निम्नलिखित में से किसका कोई मात्रक नहीं होता है? तो किसका कोई मात्रक नहीं होने का मतलब क्या होगा? जो मात्रक ऊपर होगा वही मात्रक नीचे होगा, तो मात्रक से मात्रक कट जाएगा, वो हो जाएगा यूनिटलेस। घनत्व का मात्रक होता है, या कह लीजिए मीटर बाई, एक minute, KG by metre cube या ग्राम बाई सेंटीमीटर क्यूब, या इसी को बोल दिया जाएगा ग्राम अपॉन मिलीलीटर क्यूब या gram upon CC, gram upon CC cubic centimetre, यानी घनत्व का इतना यूनिट्स होता है। तो ये माइंड में रखिएगा। विस्थापन तो डिस्प्लेसमेंट जान रहा है, इसका यूनिट आपका मीटर ही होगा। दाब आप जानते हैं प्रेशर होता है, ठीक है, और दाब जो होता है प्रेशर होता है, तो हमारा क्या होता है पास्कल। सापेक्ष घनत्व का मतलब होता है रिलेटिव डेंसिटी। इसका मतलब किसी रिलेटिव डेंसिटी, कोई डेंसिटी दिया हुआ उसको रिलेट करना है, या तो सॉलिड के रिस्पेक्ट में करिए या गैस के रिस्पेक्ट में करिए, ठीक है ना, सॉलिड के रिस्पेक्ट में करिए या लिक्विड के रिस्पेक्ट में करिए, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाएगा, एब्सोल्यूट डेंसिटी। वहीं पे अगर कोई क्वांटिटी है उसका रिस्पेक्ट अगर आप जो है गैस के साथ करिएगा तो हमारा कहलाएगा रिलेटिव डेंसिटी। क्या कहलाएगा, रिलेटिव डेंसिटी कहलाएगा। तो ये बात याद रखिए। और डेंसिटी का यूनिट हमारा मान लीजिए कि केजी अपॉन मीटर क्यू है, और नीचे भी हमारा क्या होगा, कोई एक क्वांटिटी लेंगे उसी से तुलना करेंगे हम, यानी हमारा पूछा डेंसिटी ऑफ, यानी नॉर्मल डेंसिटी पूछ रहा है विथ रिस्पेक्ट टू लिक्विड, तो इसका मतलब सॉलिड का दिया हुआ होगा, तो लिक्विड के रिस्पेक्ट में पूछ रहा है, इसका भी यूनिट हमारा क्या होगा, केजी मीटर क्यू, और नीचे भी क्या होगा हमारा केजी मीटर क्यू। तो बताइए ये सब यूनिट से यूनिट कर जाएगा, ये हो जाएगा हमारा यूनिटलेस, और आपका करेक्ट आंसर होगा सापेक्ष घनत्व होगा रिलेटिव डेंसिटी, ठीक है। चलिए, वनस्पतिक भागों या बीजों के बजाय कोशिकाओं द्वारा नए पौधों का प्रजनन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है टिश्यू कल्चर, उत्तक संवर्धन। ये आपका आंसर हो जाएगा सही, ठीक है। पुनर्जन्म रीजनरेशन की बात करें तो ये आपका लिजार्ड, छिपकली वगैरह में पुनर्जनरेशन होता है, यानी रीजनरेशन कर जाएगा। बहुखंडन की बात करें तो इसका एक एग्जांपल ले लीजिए, प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम में जो है बहुविखंडन तो मल्टीपल फिजन होता है, और द्विखंडन बाइनरी फिजन की बात करिए तो आपका हो जाएगा अमो अमीबा। क्या हो जाएगा? अमोइबा। अमीबा ही कहिए ना, अमोइबा कहला कहिएगा, अमीबा ही कह लीजिए। चलिए, वीर्य कोश उदर गुहा के बाहर स्थित है, यानी वीर्य कोश को जो है अन, यानी वीर्य कोश जो होता है जिस जो स्पर्म बनाने का काम करता है, उस यानी मानव पुरुष में पाया जाता है, और इसको हम लोग अंडकोश कहेंगे। क्या कहेंगे? अंडकोश कहेंगे। तो आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। चलिए, निम्नलिखित में से किस तत्व में बड़े अणुओं को उत्पन्न करने के लिए स्वयं समान तत्व के अन्य परमाणुओं के साथ बंधन बनाने की अद्वितीय क्षमता है? तो एक ही तत्व है जिसका नाम है कार्बन, क्योंकि ये कैटिनेशन फॉर्म करता है और ये जो होता है वाइटल फोर्स सिद्धांत को भी फॉलो करता है एक जीवित की तरह। तो ये बात बताया था कौन? बर्जेलियस ने। कौन बताया था? बर्जेलियस। वाइटल फोर्स यानी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह जो उसमें बल उत्पन्न होती है, ठीक है ना, और इसी को हम लोग कहते हैं कैटिनेशन। जैसे ह्यूमन में एक नेचर होता है, क्या होता है? लोगों को कनेक्ट करने की एक टेंडेंसी पाई जाती है ह्यूमन में, ठीक उसी प्रकार की टेंडेंसी पाया गया कार्बन में, इसीलिए इसको बोला गया वाइटल फोर्स, यानी एक जीवित की तरह इसमें एक बल पाया जाता है, फोर्स पाया जा रहा है, ठीक है। चलिए, मार्च 2018 तक बिहार के नवनियुक्त राज्यपाल कौन थे? बताइए, इतना पुराना पुराना भी क्वेश्चन पूछ देता है, तो वो थे सत्यपाल मलिक जी। वर्तमान में पूछ दे तो वर्तमान में जो है राज्यपाल बिहार के कौन है वर्तमान? ये एसएससी के वाले के जो बिहार एसएससी के लिए बात कर रहे हैं उनके लिए काम आ जाएगा। अब यह है फागू चौहान। कौन है? फागू चौहान, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन कहाँ होता है? बिल्कुल आपने सही कहा, स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत में, ठीक है। छोटी आंत के बारे में कुछ बात याद रखिए, इसके तीन बेटा होते हैं, एक का नाम होता है ड्यूडेनम, ड्यूडेनम, एक का नाम होता है जेजेनम और एक का नाम होता है इलियम। और स्मॉल इंटेस्टाइन में ही एक चीज पाया जाता है विल्ली, जिसको हम लोग फिंगर लाइक प्रोजेक्शन कहते हैं। इसका काम होता है शोषित करना, एब्जॉर्प्शन करना पचे हुए पदार्थ को, और उसको दे देना रक्त वाहिका में, ब्लड वेसल्स में, और उसी के थ्रू आपको तक या हम तक शरीर के कि, किसी भी अंग तक जो ऊर्जा पहुंचती है वो आपका पचाने पहुंचाने का यानी पचे हुए भोजन से उसमें से एनर्जी को एब्जॉर्ब करने का काम विल्ली करती है। और ये विल्ली देती किसको है? रक्त वाहिका को, ब्लड वेसल्स को, और ब्लड वेसल्स के माध्यम से हमारे शरीर तक ऊर्जा पहुंच जाता है, ठीक है। चलिए, इंडीज पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में स्थित है? बिल्कुल आपने सही आंसर कहा, और ये क्वेश्चन मैंने डिस्कशन में कराया था, ये आपका दक्षिण अमेरिका में है।
ठीक है, चलिए दक्षिण अमेरिका में ये पेरू से में है, दक्षिण अमेरिका में एक देश है पेरू, वहीं पे एक एंडीज पर्वत है। और याद रखिए एंडीज पर्वत श्रृंखला से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम है अमेजन नदी। क्या नाम है? अमेजन नदी। और अमेजन नदी दुनिया का सबसे बड़ी नदी और सबसे लंबी की बात करें तो सबसे लंबी नदी आपका नील नदी है, जो अफ्रीका की नदी है। वहीं बात कर ले हम लोग कि सबसे गहरी जो है आपका बेसिन अमेजन की बेसिन ही है। विश्व में सबसे गहरी बेसिन पानी की निर्वाह का सबसे गहरी बेसिन कौन है, तो आप बताएंगे अमेजन बेसिन, ये सबसे गहरी पानी की निर्वाह वाली क्या है, बेसिन है। ठीक, चलिए वही बात कर ले अल्प्स पर्वत यानी यूरोप का जो है अल्प्स पर्वत जो है काफ़ी फेमस है, तो ये आप याद रखते थे इसको, अल्प्स पर्वत को बात याद रख सकते हैं किसको। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में भी आपका पर्वत श्रृंखला जो है बड़ी पर्वत श्रृंखला है, उसको क्या बोलते हैं, great dividing range, great dividing range बोला जाता है, डिवाइजिंग रेंज। वहीं अफ्रीका की बात करें तो किलिमंजारो जो है, किलिमंजारो ये आपकी अफ्रीका की है, ठीक है ना। तो कुछ कुछ बातें याद रखते चलिए। डिस्कशन में होता क्या ना कि जरूरी नहीं कि जो क्वेश्चन आए, जो डिस्कस हो रही है वही क्वेश्चन आ जाए, लेकिन उससे संबंधित जो क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं ये याद रह जाता है, ठीक है ना। और याद रखने का तरीका ही ये है कि एक बार किसी भी चीज़ से गो थ्रू हो लीजिए और एक बार लिख लीजिए तो याद रह जाती है। न्यूलैंड्स ने उस समय ज्ञात डैश तत्वों को अपनी अष्टक तालिका में व्यवस्थित किया था। कितने तत्वों को? बिल्कुल आपने सही कहा, छप्पन तत्वों को। और न्यूलैंड्स ने न्यूलैंड्स ने एक ऐसा नियम बताया जो अगर एक से लेकर सात तक हम जो एलिमेंट को अरेंज कर रहे थे बढ़ते क्रम में, यानी द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में, आरोही क्रम में, आठवां जो तत्व आता था वो पहला से मिलता जुलता होता था, लेकिन इसका दुरुपयोग भी था। क्या था ये? अप टू वैलिड जो था कैल्शियम ही तक था, और दूसरा ये ज़्यादा मास वाले उच्च मास द्रव्यमान वाले के लिए ये रूल वैलिड नहीं हो पाया। और तीसरी बात की कोबाल्ट और निकेल को एक ही साथ रख दिया, और तीसरा जहां हैलोजन ग्रुप का था वहीं पे कोबाल्ट को, निकेल को और प्लेटिनम को भी सजा दिया। किसके? हैलोजन वाला ग्रुप में। हैलोजन कहते किसको है? वैसा तत्व जिसका यूज किया जाता है नमक बनाने में, उसी को हम लोग हैलोजन कहते हैं। नमक बनाने में प्रयोग किया जाता है हैलोजन का, नमक में प्रयोग। चलिए इसको अब लेते चलिए स्क्रीनशॉट। एक जल विद्युत पावर स्टेशन में अंततः कौन सी ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो यानी स्थितिज ऊर्जा ही विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होती है। जैसे पानी रुकी हुई है उसमें जो ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा है। कौन सा ऊर्जा है? स्थितिज ऊर्जा है। ये स्थितिज ऊर्जा कन्वर्ट होती है किसमें? यांत्रिक ऊर्जा में, काइनेटिक एनर्जी में। और ये काइनेटिक एनर्जी जो है किसमें कन्वर्ट होती है? यही काइनेटिक एनर्जी आपका विद्युत एनर्जी में कन्वर्ट होती है। इस फ्लो चार्ट को बना लीजिए ताकि क्वेश्चन में दिक्कत ना आए। चलिए बना लीजिए, ठीक। आइए, परमाणु की त्रिज्या का प्रयोग किसने किसे मापने के लिए किया जाता है? तो परमाणु की त्रिज्या का प्रयोग जो है, बिल्कुल आपने सही कहा, किसी भी परमाणु के आकार को मापने के लिए। ऑप्शन नहीं है क्या? तो ऑप्शन नहीं है तो दो दो जगह परमाणु द्रव्यमान लिखा तो इधर काट देते हैं और लिख देते हैं परमाणु आकार। ये तो अपने ऊपर है, अपने ऊपर है परमाणु आकार। आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर इधर करेक्ट आंसर। चलिए बना लीजिए। एक दिवसीय क्रिकेट में तीन दोहरे शतक बनाने वाले एकमात्र क्रिकेटर कौन है? बिल्कुल आपका सही आंसर आता है रोहित शर्मा। कौन है? रोहित शर्मा। याद रखिए, एक बार बनाए दो सौ नौ, एक बार बनाए आपका दो सौ चौंसठ, एक बार बनाए आपका दो सौ आठ, तीन बार जो है दोहरे शतक मारने वाले आपका रोहित शर्मा है। आईपीएल अगर बात किया जाए कि आईपीएल के किस आईपीएल के जो है, ठीक है, यानी टीम होती है ना आईपीएल में, इन, ए, मुंबई इंडियंस, तो रोहित शर्मा किस टीम के कैप्टन हैं बताइए? मुंबई इंडियंस। चलिए ठीक, आइए, किस भारतीय मॉडल ने चीन में आयोजित मिस वर्ल्ड दो हज़ार सत्रह प्रतियोगिता जीती? कौन है? मानुषी छिल्लर। नाम है बहुत heavy, Manushi Chhillar is the correct answer. ठीक है, चलिए, एक वस्तु 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी की के उत्तल लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी गई है, प्रतिबिंब कितनी दूरी पर होगी? देखिए लेंस है, ये आपका फोकस दूरी दे रखा है, यानी एफ दे दिया आपका 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, मतलब वस्तु दूरी दे रखा है। वस्तु दूरी को हम लोग यू से डिनोट करते हैं, ये दे दिया आपका कौन लेंस है? उत्तल लेंस है, ठीक है, उत्तल लेंस है। तो ये वस्तु रखा हुआ हमारा, तो यह हमारा जो होगा क्या होगा, जब भी रखा जाएगा फ्रंट पे रखा जाएगा, इसको ओरिजिन मानेंगे तो हमारा इस साइड हमारा लेफ्ट साइड होगा, इसको नेगेटिव शो करेंगे हम लोग, तो बताने के लिए हम साइन ले लिया था आपको, ठीक है। चलिए, यानी यू कितना, माइनस बीस सेंटीमीटर। आप लेंस फार्मूला जानते हैं, one by V equal to होता है one by V, lens formula होता है one by V minus one by U equal to one by F. आपको ये प्रतिबिंब दूरी पूछ रहा है तो वन बाई we रोक लीजिए, ये वन बाई you इधर भेज दीजिए, चूंकि आपको एफ और यू पता है, तो ये माइनस इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस, वैल्यू पुट कर दीजिए, one by V equal to F का वैल्यू कितना है दस सेंटीमीटर और यू का वैल्यू है आपका माइनस बीस, तो आपका ये हो जाएगा वन बाई we, LCM हो जाएगा आपका बीस, ये हो जाएगा आपका दो, ये हो जाएंगे आपका प्लस, यहाँ ये माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी, इसका मतलब भी हमारा क्या हो गया ट्वेंटी सेंटीमीटर है क्या ऑप्शन में है, मार दीजिए, ठीक है। चलिए इसको ले लीजिए आप एक बार स्क्रीनशॉट। चलिए यदि 20 न्यूटन का बल एक द्रव्यमान 10 केजी की एक वस्तु पर लगाया जाए तो उत्पादित त्वरण का मान क्या होगा? और आप जानते हैं कि बल का फॉर्मूला क्या होता है, एफ बराबर एम ए। यहां से आपको ये पता है, ये पता है, तो ये निकालिएगा तो ये बराबर क्या हो जाएगा, एफ अपॉन ये एम जो है इस ए के साथ मल्टीप्लाई है, इसको रोक लीजिएगा तो एम भागेगा बेटा के नीचे, एम भाग गया नीचे, रख दीजिए इसको फॉर्मूला। एफ का मान दिया है आपको 20 न्यूटन, न्यूटन को आप जानते हैं कि केजी जो है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, न्यूटन की जगह हम लिख सकते हैं, और आपका एम दिया है 10 केजी, 10 केजी। देखिए सबसे पहले केजी से केजी को काट दीजिए, ये जीरो से ये जीरो काट दीजिए तो बच जाएगा आपका 2 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। मतलब त्वरण का यूनिट होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, इसीलिए हमने उसको यूनिट में लिख लिया ताकि आपको यूनिट बताने में कोई दिक्कत नहीं आ जाए। यूनिट भी क्वेश्चन को आसान करता है और यूनिट को देख करके ही बनाइएगा, यूनिट पे बहुत सारे साथी गलती कर जाते हैं, ठीक है ना। चलिए 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा आपका आंसर। आइए, धातुओं में आमतौर पर अनेक बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो अनेक यानी बाहरी कोश में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, अधातुओं की बात करें तो बाहर में होता है 5, 6, 7 या 8। धातु की बात करें तो धातु में जो होता है 1, 2, 3 तक ये होता है, ये धातु में होता है। तो आपका ये अधातु पूछा है तो B number is the correct answer. Bharat में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी के लिए उच्चतम प्रतिशत स्लैब क्या है? तो ये 28% है। क्या है? 28% है। चलिए D number is the correct answer. आइए अगला प्रश्न क्या है, शक्ति का सूत्र क्या है? तो शक्ति आप जानते हैं पावर, पावर क्या होता है, work by time, work by time, कार्य बाय समय। तो ये आपका शक्ति क्या है, कार्य बटे समय। तो आंसर क्या हो जाएगा बोलिए, कार्य अपन समय, A number is the correct answer. ठीक है, चलिए, किस भारतीय सम्राट के शासनकाल में दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किया गया था? तो ये आपके है शाहजहां। कौन है? शाहजहां है। दिल्ली में भी जामा मस्जिद है और आगरा में भी जामा मस्जिद है, ये बात याद रखिएगा। आपसे एक प्रश्न पूछ दे अगर कि कौन सा मुगल सम्राट है जिसका मरने के बाद उसका मकबरा बना और उसकी बेगम बनाई, तो कौन है बताइए? हुमायूं है। हुमायूं का मकबरा जो है मृत्यु के बाद बनती है और कौन बनाती है? इनकी बेगम, इनकी बेगम बनाती है। सबको बेगम हुमायूं जैसे ही होना चाहिए, नहीं क्या लड्डू फूट रहा है? हाँ अच्छा, आप बता रहे हो आज लुक चेंज है। हाँ तो लुक चेंज नहीं है, कभी कभी देखिए परिवर्तन मानव का जन्मसिद्ध अधिकार है, परिवर्तन होते रहना चाहिए, समझ यानी उतना परिवर्तन नहीं हो जाए जो अब आप अपने आप को ही पहचान ना सको, राइट। चलिए आइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? आपको बताना है कि इनमें से कौन है रासायनिक परिवर्तन। तो CO2 से सूखी बर्फ बनाना ये रासायनिक परिवर्तन नहीं, ये भौतिक परिवर्तन, ये तो नहीं होगा। लोहे का चुंबकीय चुंबकीकरण करना, तो यानी लोहे के चुंबक से सटा देना, तो वो आपका भौतिक ही होगा। चाहिए तो सटाइए, चाहिए तो हटाइए, आपकी मर्जी है, सटिए या हटिए, हटना चाहिए या सटना चाहिए, तो ये भी आपका भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। एक प्लेटिनम तार को गर्म करना, ये भी आपका भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। मक्खन का खराब होना, ये आपका जो है रासायनिक परिवर्तन होगा और आंसर हो जाएगा आपका डी। चलिए अगला प्रश्न आपका आता है, कौन सा भारतीय अमेरिकी एडोब सिस्टम का सीईओ है? तो याद रखिए शांतनु नारायण, ये आपका एडोब कंपनी है, उसका ये सीईओ है। और आज का सेट ऑलमोस्ट हम लोगों ने कंप्लीट किया, तो आज सीजीएल का सेट हो गया सातवां। अगर आप इसका वीडियो देखना या पीडीएफ लेना चाहते हैं तो gyan ghar के TELEGRAM CHANNEL से आप संपर्क कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं gyan ghar, gyan ghar टेलीग्राम, या आप gyan ghar ऐप से ले सकते हैं, gyan ghar ऐप पर ये देख सकते हैं, जहां से आप लेना चाहें ले लीजिए, ठीक है ना। तो हर जगह अवेलेबल है। तो जी हाँ साथियों, सेट आपके लिए एक फ़ायदा दे रहा होगा और उम्मीद करते हैं कि स्कोर अच्छा अभी तक हुआ होगा, यानी सात सेट कंप्लीट हो गया। और अगर आप कंटिन्यू अगर ईमानदारी से पूरी क्वेश्चन के डिस्कशन को देख लेंगे तो सुनिश्चित मानिए कि आपका स्कोर बहुत अच्छा होगा और नो डाउट अच्छा होगा ही होगा, क्योंकि ये सेट करा ही जा रहा है आपको स्कोर में बूस्टअप कराने के लिए, आपको सिलेक्शन दिलाने के लिए। तो gyan ghar यूट्यूब चैनल से आप बने रहें और जलेबी का आनंद ले लिए होंगे। तो अब थोड़ा सा पढ़ाई पे ध्यान ले लीजिए, क्योंकि आपको भी अपने आप से स्वतंत्र होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Thank you, thank you so much.